Hello hello, welcome to Abacus Infotech YouTube channel. मेरे मित्रों, विद्यार्थियों और सहपाठियों, आज मैं आपके लिए एक बेहद ख़ास वीडियो लेकर आया हूं जो कि आप लोगों के प्रतियोगी, आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं में काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। इस वीडियो का सब्जेक्ट है covid-19, यानी covid-19 से संबंधित महत्वपूर्ण शब्दावली, महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। जी हाँ, हम इस वीडियो के जरिए covid-19 से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को जानेंगे, पढ़ेंगे और इस वीडियोस में ऐसे बहुत से प्रश्नोत्तर होंगे जो कि आपकी परीक्षाओं में पूछे भी जाएंगे। मैं आशा करता हूं कि आप यह वीडियो ज़रूर देखेंगे और लोगों तक पहुंचाएंगे। और यदि आपने अभी तक यदि हमारे चैनल को, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें और शेयर भी करें, क्योंकि याद रखें ज्ञान सदैव बांटने से ही बढ़ता है। तो आइए शुरू करते हैं हमारे सुपर थर्टी covid-19 क्वेश्चंस के साथ हमारा ये नया वीडियो। जैसे देख रहे हैं आप स्क्रीन में, पहला क्वेश्चन है, कोरोना महामारी के कारण, कोरोना महामारी के कारण कौन सा देश इमरजेंसी यानी आपातकाल, आपातकाल लगाने वाला विश्व का पहला देश बन गया है? यानी कि किस देश ने कोरोना, यानी जो हमारा corona virus है, covid-19 है, जिसके कारण आपातकाल लगाया, वो है हमारा जापान। जापान, जी हाँ, जापान ऐसा देश है जिसने कोरोना संकट के कारण अपने देश में इमरजेंसी लगा दी है। ये आप याद रखेंगे, थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, न्यू क्वेश्चन है और बहुत ही ज़्यादा खास क्वेश्चन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम। covid-19 के चलते किस राज्य की सरकार ने संपर्क दीदी मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? फिर क्वेश्चन देखिए, covid-19 के चलते किस राज्य की सरकार ने संपर्क दीदी मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? इसका आंसर शायद आपको पता होगा क्योंकि आजकल टीवी में दिखा भी रहे थे और अखबार में भी आया था। जी हाँ, इसका आंसर है उत्तराखंड। उत्तराखंड हमारा देश का ऐसा राज्य है जिसने लॉकडाउन के चलते बच्चों की ऑनलाइन यानी स्टूडेंट्स की ऑनलाइन एजुकेशन को चालू रखने के लिए संपर्क दीदी मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, covid-19 का पहला संक्रमित व्यक्ति भारत में कब मिला? पहला संक्रमित व्यक्ति भारत में कब मिला? इसका आंसर है 30 जनवरी 2020। जी हाँ, 30 जनवरी 2020 को पहला संक्रमित व्यक्ति भारत में मिला था। और आपको पता होगा कि 22 मार्च 2020 को हमारे देश में लॉकडाउन भी लगाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका करते हैं, covid-19 महामारी के कारण हाल ही में किस देश की महारानी का निधन हो गया? देखिए थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देश की महारानी का निधन हो गया। इसका आंसर क्या होगा? इटली, स्पेन, ब्रिटेन, बताइए। जी हाँ, इसका आंसर है स्पेन। स्पेन की महारानी जिनका हाल ही में निधन हो गया, उनका नाम था मारिया टेरेसा। थोड़ा नाम आप इसको याद रखेंगे, पेपर में आ सकता है, मारिया टेरेसा, टेरेसा। ठीक है, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि सूक्ष्मदर्शी से देखने पर corona virus की संरचना कैसे दिखाई देती है? ये क्वेश्चन आप देख लें दोबारा। संरचना कह रहा है उसकी बनावट कैसे दिखाई देती है जब हम जो उसको सूक्ष्मदर्शी से देखते हैं। तो जी हाँ, उसकी बनावट आपने देखा होगा, वायरस का फोटो आजकल देखा होगा, जैसे एक वायरस है उसके ऊपर ऐसा ऐसा निकला हुआ है, तो क्या हो गया ये मुकुटाकार। जी हाँ, इसमें आंसर क्या हो गया, मुकुटाकार यानी कि क्राउन टाइप, मुकुट, मुकुट के आकार का दिखता है ये। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपके पेपर में आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, किस राज्य ने covid-19 उपचार के लिए प्लाज्मा थेरेपी का ट्रायल शुरू किया है? प्लाज्मा थेरेपी याद रख लीजिए इस शब्द को, प्लाज्मा थेरेपी। तो प्लाज्मा थेरेपी को जो स्टार्ट करा है वो करा है आपका ये, ये केरल, केरल यानी कि वो जो covid-19 के जो हमारे संक्रमित मरीज़ हैं उनके उपचार के लिए जो प्लाज्मा थेरेपी के जरिए उपचार करा जा रहा है वो किस राज्य की सरकार द्वारा किया जा रहा है? केरल की सरकार के द्वारा, केरल राज्य के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि covid-19 के टेस्ट का नाम क्या है? जी हाँ जी, covid-19 टेस्ट की बात हो रही है यहाँ पे, और ये टेस्ट में आएगा पक्का, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हाँ covid-19 के टेस्ट को बोलते क्या है? P P P C R, medicine plus H one N one, R T P C R. Ji R T P C R, R T P C R, R का मतलब हमारा हो गया रिवर्स और टी का मतलब हो गया ट्रांसक्रिप्शन, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, और पी सी आर का मतलब हो गया पॉलीमर्स चैन रिएक्शन, यानी कि reverse transcription polymerase chain reaction, R T P C R. ये आपको रटना है बिल्कुल, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे पेपर में ये बनता है। थोड़ा मैं आपको बता दूं, जो हम covid-19 शब्द बोल रहे हैं, ये सी ओ का मतलब क्या होता है? सी ओ का मतलब होता है हमारा कोरोना, और वी आई का मतलब क्या होता है हमारा वायरस, और डी का मतलब होता है डिसीज़, यानी कि corona virus डिसीज़ 2019, यानी कि 19 का मतलब हो गया 2019 में हमारी ये बीमारी आई थी, इसलिए इसका नाम पड़ गया 2019। और आपको एक चीज़ बता दें कि जो covid-19 जो corona virus है ये हमारा आया चीन, जी हाँ, चीन के वुहान शहर, वुहान तो आपको पता ही होगा, वुहान शहर से इसकी शुरुआत शुरुआत हुई। और वुहान किस जगह पड़ता है ये भी पेपर में आ सकता है, हुबेई प्रांत, हुवेई, हुबेई प्रांत में जो है आपका वुहान शहर हो गया और चीन हमारा देश हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम कि भारत में किस दिन corona virus के चलते पूरे देश में जनता कर्फ्यू लगाया गया? पूरे देश में जनता curfew, very very important question. इसका आंसर तो आपको झट पता होगा क्योंकि आपने काफ़ी पढ़ भी रखा है, सुन भी रखा है। 22 मार्च 2020 को हमारे भारत में जनता कर्फ्यू लगाया गया था corona virus के चलते। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, corona virus के कारण लॉकडाउन, लॉकडाउन करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो लॉकडाउन करने वाला भारत का पहला राज्य, जी हाँ आप सही समझ रहे हैं, लॉकडाउन, ये तो आपको पता भी होगा और नहीं पता है तो आपको अब पता चल जाएगा कि राजस्थान इसका आंसर है। राजस्थान ऐसा भारत का हमारा पहला राज्य जिसने लॉकडाउन लगाया था। नेक्स्ट, Corona virus मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है, यानी कि बॉडी के सबसे ज़्यादा किस अंग को प्रभावित करता है, ये तो शायद आपको पता ही होना चाहिए। जी जी, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा? यस, फेफड़े। फेफड़े यानी कि हमारे लंग्स जो हैं इससे सबसे ज़्यादा प्रभावित होते हैं। ये तो आपको क्वेश्चन बनता है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सांसदों के वेतन में एक वर्ष तक, यानी कि एक वर्ष तक कितने प्रतिशत की कटौती की घोषणा की है? तो ये आपका आंसर क्या हो गया, तीस, पंद्रह, पच्चीस या दस? नहीं जी, इसका आंसर सबसे ज़्यादा तीस प्रतिशत, यानी कि सांसदों का तीस प्रतिशत वेतन काट लिया जाएगा हंड्रेड में से, यानी कि उनको कितने प्रतिशत वेतन मिलेगा, seventy percent. Okay, next question करते हैं। किस राज्य ने covid19 के चलते Modi kitchen, yes Modi kitchen भोजनालय की पहल की है? ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपका लगता है कि इंपॉर्टेंट है कि मोदी किचन भोजनालय की जो शुरुआत करी है वो आपका राज्य हो गया आपका आपका तमिलनाडु। तमिलनाडु हमारा भारत का ऐसा राज्य है जिसने covid19 के चलते मोदी किचन भोजनालय की पहल की है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Corona virus को महामारी, महामारी यानी कि पेंडेमिक, महामारी घोषित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो Corona virus को महामारी घोषित करने वाला भारत का पहला राज्य आपको पता ही होगा, ये हो गया भैया जी अपना हरियाणा। हरियाणा ने इसको महामारी घोषित किया था, किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने SAARC covid nineteen emergency fund में कितनी सहायता राशि देने की घोषणा की है? देखिए सबसे पहली बात तो जो सार्क आपको पता ही होगा, सार्क आपने पता ही है कि आठ देशों का एक समूह है, आठ कंट्री का एक समूह है। सार्क का मतलब क्या होता है? एस ए आर सी का मतलब होता है, एस एस ए आर सी का South Asian Association for Regional Cooperation, यानी कि दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। ये दक्षिण एशियाई देशों का संगठन है, इसमें आठ सदस्य देश हैं और इसका जो मुख्यालय है आपको पता होगा, पेपर में काफ़ी आता है, आपको बताइए काठमांडू में है। और इसकी आठ दिसंबर, ये चीज़ याद रखिएगा, आठ दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी को इसकी स्थापना बांग्लादेश की राजधानी ढाका में हुई थी। ओके, और इसके जो वर्तमान प्रेसिडेंट, जो चेयरमैन है, ये आपको बता दूं मैं, ये पेपर में आएगा आपका E S A L A, Esala Weerakoon, Esala Weerakoon जो है इसके नए आपके चेयरमैन, चेयरपर्सन ऑफ बनाए गए हैं। ठीक है, तो हमारा सार्क जो covid19 इसके इमरजेंसी फंड में जो हम जो मेन बात कर रहे हैं वो कितने धनराशि देने की घोषणा की गई है, भारत ने जो धनराशि दी है वो है दस प्रतिशत, यानी कि द-, दस, दस मिलियन, दस मिलियन जो है यूएस डॉलर जो इमरजेंसी फंड में सहायता राशि देने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम, भारत सरकार ने Corona virus की जागरूकता के लिए किस ऐप को लॉन्च किया है? ये तो आपको पता ही होगा भाई, ये तो आपका देख ही रहे हो, जो आपके मोबाइल्स में भी हो सकता है, भीम ऐप, आरोग्य सेतु, स्वच्छता ऐप या टाटा क्लिक ऐप। जी हाँ, आरोग्य सेतु, आरोग्य सेतु यानी कि Corona virus की जागरूकता के लिए किस ऐप को लॉन्च किया भारत ने? आरोग्य सेतु। और आरोग्य सेतु जो ऐप है हमारा, आपको पता होना चाहिए कि विश्व में सबसे अधिक डाउनलोड करने वाला ऐप भी बन गया आरोग्य सेतु, आप भी डाउनलोड करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, विश्व में corona virus की पहचान कब हुई? देखिए थोड़ा सा क्वेश्चन थोड़ा सा बनता है इंपॉर्टेंट, ये पेपर में आ सकता है। तो साठ, चौंसठ, दो हज़ार दो या दो हज़ार चार, इसका आंसर हो गया नाइनटीन सिक्सटी दशक में, यानी उन्नीस सौ साठ दशक में, उन्नीस सौ साठ में पता चला कि corona virus नाम की भी भैया कोई चीज़ होती है। ठीक है, नेक्स्ट करते हैं। Corona virus के कारण पहली बार कर्फ्यू भारत के किस राज्य में लगाया गया? कर्फ्यू की बात हो रही है जी यहाँ पे। लॉकडाउन में और कर्फ्यू में थोड़ा सा अंतर होता है। लॉकडाउन में तो कोई छूट भी मिलती है, लेकिन कर्फ्यू में कोई छूट नहीं मिलती। तो कर्फ्यू लगाने वाला हमारा भारत का जो राज्य था, ये राज्य है, वो है आपका पंजाब। ओके, ये नेक्स्ट क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट भी क्वेश्चन बनता है। Corona virus किस बीमारी संघ का सदस्य है? ये थोड़ा सा क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट बन रहा है और पेपर में आएगा भी जहाँ तक लगता है। तो ये जो हो गए ना, इसका आंसर है दोनों, दोनों क्या, एस ए आर सी और M E R C, M E R C, M E R S. इसको आप थोड़ा सा नेट पे पढ़ भी सकते हो। यानी कि जो हमारा सेवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम या जो हम एम ई आर एस की बात करते हैं, मिडल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, ये थोड़े से जो हमारे ना ये टाइप्स हैं कोरोना के, सेवन टाइप होते हैं, उसमें से जो बीमारी संघ के सदस्य हैं वो एस ए आर सी और एम ई आर सी, ये दोनों इसका आंसर बनता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Corona virus से संबंधित युक्ति पोर्टल की शुरुआत किसने की है? ये क्वेश्चन तो जी बहुत इंपॉर्टेंट लग रहा है कि corona virus से संबंधित युक्ति पोर्टल की शुरुआत किसने की है जी। इसका आंसर है हमारा मानव विकास, मानव संसाधन विकास मंत्रालय यानी कि एम एच आर डी ने जो है युक्ति पोर्टल की शुरुआत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Corona virus किस भाषा में दिया गया नाम है? जी Corona virus किस भाषा में दिया गया है? लैटिन, लैटिन भाषा में जो है कोरोना शब्द दिया गया, C O R O N A, यानी कि लैटिन भाषा का एक शब्द हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, Corona virus समूह परिवार में कितने प्रकार के वायरस हैं? यानी कि जो कोरोना है ना, उसके अंदर भी कुछ प्रकार के वायरस हैं, उनसे मिलके भी जो कोरोना बनता है जी। तो ये तो जी सात टाइप हैं, सेवन टाइप, इसको आप याद कर लीजिएगा, सात, सेवन, सेवन समूह परिवार के वायरस हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने Corona virus के कारण अपना अंबुबाची मेला रद्द कर दिया है? क्या नाम है? अंबुबाची। जी हाँ, इसका आंसर है असम। असम की राजधानी क्या है? दिसपुर। यस, असम, यानी कि प्रत्येक वर्ष असम में अंबुबाची मेला लगता था, लेकिन जो अब क्या हमारा Corona virus संक्रमण इतना फैल गया है कि असम में, असम में भी हर जगह है, असम ने अपना अंबुबाची मेला ही इस साल रद्द कर दिया। काफ़ी फेमस मेला है असम का। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन है, एस ए आर एस में ए का क्या अर्थ है?
ये क्वेश्चन थोड़ा सा बनता है क्योंकि इसकी अधिकतर मेरे को लगता है कि इसकी फुल फॉर्म पूछी जा सकती है। एस ए आर एस में ए का अर्थ है एक्यूट, एक्यूट यानी कि ये पेपर में आपका बन सकता है कि एस ए आर एस के अच्छा वो बता दो भाई, फुल फॉर्म ही बता दो। तो एस ए आर एस अभी मैंने थोड़ी सी इसमें आपकी बात भी करी है इससे, S A R, S A R S और M E R S. S A R S क्या हो गया? Severe acute respiratory syndrome, severe acute respiratory syndrome, ठीक है। इसमें ए का मतलब हो गया एक्यूट। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम। Corona virus से पहली मृत्यु भारत के किस राज्य में हुई थी? हाँ जी भाई, अब क्वेश्चन बताओ, इसका आंसर बताना पड़ेगा आपको। पहली मृत्यु भारत के किस राज्य में हुई corona virus के चलते, क्या आपको पता है ये? उड़ीसा, कर्नाटक, केरल या महाराष्ट्र? जिसका आंसर है आपका कर्नाटक। कर्नाटक में पहली मृत्यु हुई। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपका पेपर में आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Corona virus के चलते मुफ्त भोजन कार्यक्रम यानी कि मिशन अन्ना सेवा किसने शुरू करा? यानी कि हम देख यहाँ पे देख रहे हैं मुफ्त भोजन कार्यक्रम, कार्यक्रम का नाम क्या है? मिशन अन्ना सेवा। किसने शुरू करा? इसका आंसर है आपका रिलायंस, रिलायंस फाउंडेशन, यानी कि रिलायंस फाउंडेशन ने मुफ्त कार्यक्रम मिशन अन्ना सेवा शुरू किया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बनता है, डब्ल्यू एच ओ ने Corona virus को किस तारीख को महामारी घोषित किया? और किसने? डब्ल्यू एच ओ ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जिसको हम कहते हैं विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कब कहा कि ये महामारी है भाई? तो जी विश्व स्वास्थ्य संगठन ने बताया कि 11 मार्च 2020 को बताया कि भैया ये तो महामारी है, इससे बच के रहना पड़ेगा, ये तो बहुत घातक है, मनुष्य से मनुष्य में फैल रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ये तो आपको समझ में आ गया होगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, आपको रटना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, corona virus से प्रभावित देशों के लिए वर्ल्ड बैंक ने कितने रुपए देने की घोषणा की? ये आपको रटना पड़ेगा। वर्ल्ड बैंक ने यानी विश्व बैंक ने कितने रुपए देने की घोषणा करी है? 12 billion USD dollar, US dollar, 12 billion dollar वो विश्व में देगा Corona virus से प्रभावित देशों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, Corona virus आपदा के कारण आईएमएफ ने वित्तीय वर्ष 2020-21 में भारत की संभावित जीडीपी कितनी बताई है? किसने? आईएमएफ यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इंटरनेशनल म्यूचुअल फंड ने क्या बताया है कि, कि वित्तीय वर्ष में भारत की संभावित जीडीपी कितनी रहेगी, यानी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट कितनी रहेगी? तो इसका आंसर है आपका 1.9। देखिए क्योंकि महामारी का समय है, इसमें जो है लॉकडाउन के कारण अधिकतर चीज़ सब कुछ बंद है, कंपनीज वगैरह सब कुछ व्यापार बंद है, तो 1.9% ही हमारी जीडीपी उसने अनुमानित बताई है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, भारत में Corona virus का से पहला संक्रमित व्यक्ति किस राज्य में मिला? अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या आ रहा है, पहला संक्रमित व्यक्ति किस राज्य में मिला? तो जी उसका आंसर हो गया हमारा केरल। केरल में पहला केस आया था भाई हमारा, पहला क्वेश्चन, पहला बंदा जो मिला हमें इससे संक्रमित वो हमारा केरल में मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है 30, जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है। ये आप बताएं, ये आपको बताना है कि covid-19 की खोज कब हुई?
जी हाँ, हम तो corona virus जानते थे ना, लेकिन यहाँ पे शब्द क्या आ गया, सी ओ यानी कि कोरोना, वी आई यानी कि वायरस, डी मतलब डिसीज 2019। जी हाँ, इसका जो नाम दिया गया वो 31 दिसंबर 2019 को बताया कि covid-19 है ये, जिसकी, जिससे इतने सारे लोग प्रभावित हो रहे हैं। जी हाँ, covid-19 है कि 31 दिसंबर 2019 को पता चला कि कोविड नाइनटीन की, covid-19 नाम की कोई चीज़ होती है। ठीक है, इससे संबंधित और भी अगर आपको प्रश्न पूछने हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जाके क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि व्हाट्सअप, व्हाट्सअप ने corona virus की जागरूकता के लिए एक चैट बॉक्स फीचर भी लॉन्च करा है। चैट बॉक्स, हाँ, आप देख सकते हैं अपने व-, अपने व्हाट्सअप फीचर में। और एक जो पीएम केयर फंड है उसने किस बैंक को नामांकित किया है, अपनी जो दान राशि उसमें हम दे रहे हैं पीएम केयर फंड में, वो इंडियन ओवरसीज़ बैंक है। जी हाँ, तो मैं आशा करता हूँ आपको हमारी वीडियोस बहुत अच्छी लगी होगी। फ्रेंड्स, मैं यही चाहता हूँ कि आप हमारे वीडियोस को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक।